Hello students, welcome to class second. Previous video में मैंने कॉन्सेप्ट फैक्ट 4D के बारे में आपको बताया था, उसमें फैक्ट फैमिलीज के बारे में, उसी के कुछ और एग्जांपल मैं आपको बता रही हूँ। जैसे कि आपका क्वेश्चन है create fact families using the given numbers, यानी कि जो ये थ्री नंबर्स दिए गए हैं, इन्हीं थ्री नंबर्स की क्या है ये फैक्ट फैमिलीज, यानी क्या कहते हैं तीन नंबर्स को फैक्ट फैमिलीज, यानी कि इन्हीं थ्री नंबर्स का यूज करके आपको ऐड भी करना है और क्या करना है सब्ट्रैक्शन। इसी में आपके क्वेश्चन है, इसी में आंसर है। आपको बस पहले क्या करेंगे हम ऐड करने के लिए क्या देखेंगे, ऐड करने के लिए हम जो भी इन तीनों में से ग्रेटर नंबर है वो क्या आएगा, ऐड करने से उनका आंसर आएगा। इसमें कौन से है ग्रेटर नंबर 41, पीछे कौन से रह गए 7 और 34। 7 34 को हमने इस बॉक्स में के लिए 7 और 34 को अगर प्लस करेंगे तो ग्रेटर नंबर इनका आंसर आएगा। अब इन्हीं दोनों का प्लेस चेंज कर देते हैं, 34 फर्स्ट बॉक्स में लिख लिया और 7 सेकंड बॉक्स में, यानी कि 34 और 7 को फिर प्लस करेंगे तो आंसर क्या आएगा 41, यानी कि इन दोनों को ऐड करने से जो ग्रेटर नंबर होगा वही इनका ऐड करने से आंसर आएगा। अब सब्ट्रैक्शन करने के लिए क्या करेंगे हम, जो ग्रेटर नंबर है उसी में से जो दूसरे दो नंबर्स हैं, टू नंबर्स हैं पीछे बचे हैं, उन्हीं को ग्रेटर नंबर में से माइनस करेंगे। ग्रेटर नंबर कौन सा है इसमें से 41, 41 में से पहले 7 को माइनस करेंगे, 41 में से 7 को माइनस किया तो आंसर क्या आएगा 34। अगर 41 में से 34 को माइनस करेंगे आंसर क्या आएगा 7, यानी कि इन तीनों नंबर्स का यूज करके हमें ऐड भी करना है और सम भी करना है। इन्हीं में से आपका आंसर है और क्वेश्चन भी है। एक और एग्जांपल के बताऊंगी मैं आपको। जैसे हमारे पास नंबर्स है 56, 25, 31। अब इसमें ग्रेटर नंबर सबसे पहले ऐड करेंगे, ऐड का साइन दिया हुआ है, इसके लिए क्या करेंगे ग्रेटर नंबर को देखेंगे, ग्रेटर नंबर कौन सा है 51, उसके बाद कौन से नंबर्स हैं 25 और 31, 25, 31, ग्रेटर नंबर कौन सा है 56, यानी कि जो स्मॉलर नंबर है उनको प्लस करने से जो ग्रेटर नंबर है वो उनका आंसर आ जाएगा। अब इन्हीं का प्लेस चेंज करके 31 पहले लिख दिया और 25 बाद में कर दिया। अब ग्रेटर नंबर कौन सा 56, दोनों का ऐड करने से क्या आंसर आया 56। इसी में आपको आंसर दिए गए हैं, बस आपको फाइंड करना है कि कौन सा नंबर कहाँ आएगा। अब सब्ट्रैक्शन करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले सब्ट्रैक्शन जब भी होता है तो जो भी नंबर्स बिगर होता है यानी कि ग्रेटर नंबर होता है उसी में से माइनस करते हैं। ग्रेटर नंबर कौन सा है? फिफ्टी सिक्स। फिफ्टी सिक्स में से ट्वेंटी फाइव को ऐड माइनस करेंगे तो क्या आंसर आएगा? थर्टी वन। और फिफ्टी सिक्स में से थर्टी वन को माइनस करेंगे तो क्या आएगा? ट्वेंटी फाइव। इसी तरीके से आपके क्वेश्चन है जैसे और करेंगे fill in the boxes using the subtraction fact thirty eight minus twenty one is equal seventeen. Three numbers दिए गए हैं, यानी कि थर्टी एट को माइनस करने से थर्टी एट में से ट्वेंटी वन माइनस करेंगे तो सेवनटीन आएँगे। अब इसमें से तीनों में से ग्रेटर नंबर कौन सा है? थर्टी एट। अब इन्होंने नीचे आपको क्वेश्चन दिया है, जैसे इन्हीं नंबर्स का यूज करके ट्वेंटी वन प्लस सेवनटीन, यानी कि ट्वेंटी वन और सेवनटीन को ऐड करेंगे तो क्या आंसर आएगा? बिगर नंबर कौन सा है? थर्टी एट, यानी कि ट्वेंटी वन और सेवनटीन को प्लस करेंगे तो आंसर क्या आएगा? थर्टी एट, यानी कि उसी में आपका आंसर है, बस आपको फाइंड करना है। अब इनकी प्लेस चेंज कर दी सेवनटीन और ट्वेंटी वन की, सेवनटीन पहले कर दी और ट्वेंटी वन बाद में, बिगर नंबर ही आएगा सेवनटीन प्लस ट्वेंटी वन, आंसर क्या आएगा? थर्टी एट, यानी कि उसी में आपका आंसर है, बस इसको फाइंड करना है। जो ग्रेटर नंबर होगा वो सम करने से आंसर आएगा, और अगर सब्ट्रैक्शन करेंगे तो वो सबसे पहले उसी में से हम दूसरे नंबर्स को माइनस करेंगे। कॉन्सेप्ट फोर में आपकी थी कॉन्सेप्ट फैमिलीज। अब आपको क्या करना है, आपके फोर ई में है सब्ट्रैक्शन बाय काउंटिंग ऑन, यानी कि सब्ट्रैक्शन करना है काउंटिंग के थ्रू आपको। जैसे आपको नंबर है यानी कि now subtract sixteen from twenty one by counting on, यानी कि आपको काउंटिंग करके सब्ट्रैक्शन करना है। अब इसमें आपको नंबर क्या दिए हुए हैं, सिक्सटीन फ्रॉम ट्वेंटी वन, यानी कि ट्वेंटी वन में से आपको क्या करना है, सिक्सटीन माइनस करने हैं। ट्वेंटी वन में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो क्या आंसर आएगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, काउंटिंग के थ्रू इसको करेंगे। सबसे पहले जो आपका स्मॉलर नंबर है उसको हम लिखेंगे। स्मॉलर नंबर क्या है, सिक्सटीन। सिक्सटीन के बाद हम काउंटिंग लिखेंगे ट्वेंटी वन तक। सिक्सटीन के बाद सेवनटीन, Seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one, यानी कि सिक्सटीन के बाद कितने नंबर्स आए? One, two, three, four, five, यानी कि ट्वेंटी वन में से ये आपके नंबर्स कितने आए? One, two, three, four, five, यानी कि सिक्सटीन के बाद कितने नंबर्स आए? फाइव। ट्वेंटी वन में से सिक्सटीन माइनस किए तो क्या आंसर आया? फाइव। इसी तरीके से हम और क्वेश्चन करेंगे। अब आपको क्या करना है? Count on from the smaller number to subtract the following. Count करके आपको स्मॉलर नंबर से सब्ट्रैक्ट करना है। फॉलोइंग नंबर्स क्या है? ट्वेंटी एट में से ट्वेंटी थ्री आपको माइनस करने से आपका क्या आंसर आएगा? इस बॉक्स में आप क्या करोगे? स्मॉलर नंबर कौन सा है? ट्वेंटी थ्री। उसके बाद आप काउंटिंग कहाँ तक लिखोगे? ट्वेंटी एट तक। Twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight. कितने नंबर आए ट्वेंटी थ्री के बाद? One, two, three, four, five, यानी कि हम कितने स्टेप हैं इसके आगे? One, two, three, four, five, यानी कि ट्वेंटी एट में से हम ट्वेंटी थ्री माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा? फाइव, यानी कि इनका गैप कितने का है? One, two, three, four, five. Easy है ना? यही क्वेश्चन आप खुद करेंगे। स्मॉलर नंबर से काउंट करके आपको ग्रेटर नंबर लिखना है और काउंट करना है, आपके कितने स्टेप आए वो आपका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से ये लैंग्वेज है, इसी को हम करेंगे। जैसे कि Ritika has to pack thirty gifts for her school Christmas party. She has packed twenty two gift. How many gift does she still have to pack? यानी कि रितिका को उसके स्कूल में क्रिसमस पार्टी है और उसने थर्टी गिफ्ट उसको पैक करने हैं। उसने पैक कितने कर दिए? ट्वेंटी टू उसने पैक कर दिए। अब आपको बताना है कि उसने और कितने गिफ्ट पैक करने हैं। टोटल कितने करने हैं? थर्टी। ट्वेंटी टू उसने गिफ्ट पैक कर दिए हैं और अब कितने और पैक करने हैं, इसके लिए क्या करेंगे हम? स्मॉलर नंबर से काउंटिंग लिखेंगे थर्टी तक। Twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty. कितने नंबर आए? स्टेप आए one, two, three, four, five, six, seven, eight, यानी कि थर्टी में से ट्वेंटी टू हमने माइनस किए तो क्या आ गया? One two three four five six seven eight. Eight उसने पैक गिफ्ट करने हैं। E I G H T eight more gifts have to be packed. अब एक और क्वेश्चन है आपका। Nikita read 23 stories and her friend Anjali read 16 stories. Who read less stories and how many less? यानी कि निकिता ने 23 स्टोरीज रीड की और उसकी फ्रेंड अंजलि ने 16 स्टोरी रीड की। अब आपको ये बताना है कि किसने कम स्टोरीज की और कितनी स्टोरीज कम की। इसके लिए क्या करेंगे, 23 में से आपको क्या करना है, 16 माइनस करना है और जो भी आप काउंट करने से आपका स्टेप कितने आपको आए हैं वो आंसर आ जाएगा। और इसमें आपको बताना है कि किसने कितनी स्टोरीज लेस की, किसने स्टोरीज लेस की, यानी कि निकिता ने 23 स्टोरीज की और अंजलि ने 16। अब आपको ये बताना है किसने कम की और कितनी कम की, इसमें आपका आंसर आ जाएगा। ये आपको वर्कशीट दूंगी, आप खुद करेंगे। Thank you.